Hello and welcome to the studio members. Adani Ports ने आज हमारा दिन बनाया। ये स्टॉक हमने आप सभी लोगों के साथ शेयर किया था। I think ये स्टॉक आप सभी लोगों ने एंजॉय किया होगा पूरी तरह से। सो, अडानी पोर्ट्स में आज बिल्कुल बॉटम से हम लोगों ने इसके अंदर एंट्री ली थी। स्टॉप loss, एंट्री, टारगेट्स, एक एक चीज़ अब हम डिफाइन करेंगे। एंड इसके बाद सबसे पहले हम अपनी ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ कि वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। सो इसको लॉग इन करते हैं and okay perfect, login, okay. So position book open करते हैं सबसे पहले। ओवरऑल जो आज का हमारा प्रॉफिट है ट्वेल्व थाउजेंड के अराउंड का प्रॉफिट था, जिसमें से नाइन थाउजेंड हमने अडानी पोर्ट से जनरेट किए थे एंड टाइटन से टू थाउजेंड प्लस का था। ऑर्डर बुक ओपन करते हैं। सो ऑर्डर्स देखिए, कई सारे ऑर्डर्स लगेंगे। मॉर्निंग में इन्फी के अंदर हमने चार सौ चौवालीस क्वान्टिटीज़ का ऑर्डर अपना एक लगाया था, जिसको कि बाद में मैं कैंसिल करना पड़ा, बहुत सारे रीजंस थे उसके पीछे। एंड एक अपना जो अडानी पोर्ट्स के ऑर्डर्स थे, लाइक ये देखिए बीच वाले जितने तीन ऑर्डर्स हैं ये सारे के सारे अडानी पोर्ट्स के ऑर्डर थे, एंट्री, स्टॉप loss और टारगेट्स के साथ। फाइव सेवेंटी नाइन क्वान्टिटीज़ हमने इसके अंदर एक्टिव की थी आज के दिन। सो, एक ओवरऑल अच्छा ट्रेड था। इसको रिफ्रेश कर लेते हैं, परफेक्ट। एंड सबसे ऊपर आप देख रहे होंगे टाइटन का ट्रेड है। टाइटन के अंदर पूरे दिन साइडवेजनेस हमको नजर आई थी। सो, कोई बहुत अच्छा प्रॉफिट हमको नहीं दिखा था, बट ठीक ठाक प्रॉफिट एक लगभग टू थाउजेंड रुपीज़ के लगभग का प्रॉफिट हमको दिखा था। बट इसके अंदर एक गलती हमसे हुई थी, हमने इसके अंदर एग्रेसिव होकर के रिस्क थोड़ा सा ज़्यादा ले लिया था। पोजीशन बुक में देखेंगे ओवरऑल टाइटन के अंदर का हमारा profit two thousand three hundred rupees के आसपास का है। एंड इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, परफेक्ट। और अडानी पोर्ट्स का नाइन थाउजेंड का, ओवरऑल ट्वेल्व थाउजेंड के आसपास का हमारा प्रॉफिट था। एक ठीक ठाक प्रॉफिट intraday के सेशन के अकॉर्डिंग है। एंड अभी हम चलते हैं, आज बात करेंगे हम कल कौन कौन से स्टॉक्स होंगे जिनके ऊपर आप नज़र बना करके रख सकते हैं। एंड उसके बाद में आज कौन आज हमने जिन भी स्टॉक्स को ट्रेड किया था उसकी ओवरऑल एनालिसिस हमारी क्या थी। सो thanks and welcome. शुरुआत करते हैं टाइटन से। टाइटन को जब हम डेली टाइम फ्रेम पर देखेंगे तो ये हायर टाइम फ्रेम पर एक रेजिस्टेंस को फेस कर रहा था। प्रीवियस टू प्रीवियस डेज के सेशन में प्राइस उसी रेंज से डाउन साइड की तरफ फॉल हुआ था। आज देखिए इसके अंदर कल के सेशन में यानी कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन जो था उसके अंदर भी काफ़ी बड़ा मूवमेंट आया था। हमें ये अंदाज था टाइटन के अंदर का कि देखिए प्राइस डाउन से अप साइड की तरफ कितनी अच्छी स्पीड से जा रहा था। ये कभी कभी ऐसा होता है। इसके अंदर आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छी अच्छी कैंडल्स, हेल्दी कैंडल्स फॉर्म हो रही थी, जैसे ये वाली कैंडल्स, ये कैंडल थी, एक ये कैंडल थी, ये वाली कैंडल थी, ये कैंडल थी। प्रीवियस टू प्रीवियस डेज के सेशन में प्राइस जब डाउन साइड की तरफ गिरा था तो अच्छे मूव के साथ गिरा था, काफ़ी अच्छा अच्छा मूव दे रहा था। इस एक कैंडल को छोड़ दिया जाए तो प्राइस में पूरे समय में डाउन से अप साइड की तरफ ये जो मूव हुई है, एक अच्छा मूव हमको देखने को मिला है। और एक्सपेक्टेशन मेरी ये थी कि प्राइस अगर नीचे की दिशा तक गिरता है तो इस रेंज तक इसके आने की उम्मीद थी।
और हमें एक अच्छा प्रॉफिट इसके अंदर लेना था, ऐसा हमने मॉर्निंग में सोचा था। बट हमें नहीं मालूम था कि प्राइस बिल्कुल ही एक स्टार लाइक कैंडल्स बना देगा। बहुत छोटी सी कैंडल बनाई और पूरे दिन टाइटन टाइटन साइडवेज पड़ा रहा। सो एक रेजिस्टेंस था, जैसे ये वाली कैंडल है हमारी, यहाँ पर प्राइस जैसे ही पहुँचा हमने एक छोटी सी कंफर्मेशन इसके साथ ली और लोअर टाइम फ्रेम्स पर आकर के यहाँ पर अपना एक ट्रेड जनरेट किया था, एक ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया था हायर टाइम फ्रेम्स पर। एंड जो दूसरा ट्रेड था अडानी पोर्ट्स का, अडानी पोर्ट्स को भी जब आप हायर टाइम फ्रेम पर देखोगे, हायर टाइम फ्रेम पर देखिए, हायर टाइम फ्रेम पर कुछ एक सपोर्ट्स जैसे कि थर्ड ऑफ जनवरी का लो, जब आप यहाँ पर थर्ड ऑफ जनवरी की कैंडल का एक पॉइंट मार्क करोगे, जिस कैंडल का मार्किंग हमने की थी, उस कैंडल के लोस पर बहुत सारे सपोर्ट्स फॉर्म हुए थे six of January, seventh of January और उसके बाद में आज भी प्राइस उसी रेंज पर था। Okay, and lower time frame पर तो इसके अंदर हमने सपोर्ट्स कंफर्मेशन लिए थे। हायर टाइम फ्रेम पर जो स्टॉप लॉसेस भी हमने लगाए थे वो जस्ट अपने स्विंग लोस पर अपने स्टॉप लॉसेस लगाए थे। अब आज के सेशन में आप देखोगे, सबसे पहले इसको क्या हम करते हैं डेली टाइम फ्रेम पर, और इसके अंदर एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो हम डिस्कशन करना चाहेंगे आपके साथ। एक चीज़ आप यहाँ पर देखें कि प्राइस मेरा इस मूव में था, हम जितनी भी मार्किंग्स हैं इनको सबको डिलीट करते हैं। ओके, कोई मार्किंग्स नहीं है, जस्ट इस कैंडल को इग्नोर करके प्रीवियस जितनी कैंडल्स हैं इनके ऊपर थोड़ा सा नज़र घुमाइए। प्राइस देखिए क्या किया था, up down low protect, up down low protect, up, ये कुछ एक पॉइंट्स थे। अगेन यहाँ पर जो लो लगा था मेरा, जिस एक कैंडल को हम आपसे बता रहे थे कि लोअर टाइम फ्रेम पर उसके अंदर एक इंपॉर्टेंट कैंडल है, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको मार्क करके हम जिसके आधार पर इस रेंज तक पहुंचे थे यहाँ पर। अब जब हमने ये वाली लाइन मार्क की तो थोड़ा सा आप कंफ्यूज हुए होंगे, इसको हम डिलीट करते हैं। सबसे पहले जो छोटी सी चीज़ है उसको समझते हैं। प्राइस देखिए अप डाउन, वापस अप, अगेन डाउन, फिर से अप। ओके, इस मूव के साथ साथ प्राइस ने एक बेसिक नेचर अपना यहाँ पर दिखाया कि अपने लोस प्रोटेक्शन इसने कंटिन्यू रखे, loss प्रोटेक्टेड। आप सभी को मालूम होगा अडानी के स्टॉक्स के अंदर थोड़ी सी न्यूज़ थी, तो अडानी ग्रुप्स के जितने भी स्टॉक्स थे, लाइक अडानी पोर्ट्स हो गया, अडानी ग्रीन्स हो गया, जितने भी अडानी के स्टॉक स्टॉक्स थे लगभग लगभग सभी के अंदर एक अच्छा मूव देखने को मिला था। अडानी एंटरप्राइजेज हो गया, जितने भी स्टॉक्स थे तो उन्हीं में ये अडानी पोर्ट्स हमारे पास था। चूंकि हमने इसको मॉर्निंग में ही अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड करके रखा था, काफ़ी दिन से हम इसको देख रहे थे ट्रेड करने के लिए, आज हमें मौका मिला था जो आप लोगों को मॉर्निंग में ही अपने टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दिया था। अगर टेलीग्राम ग्रुप आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। जितने भी अपडेट्स होते हैं छोटे छोटे, कभी कभी हम वीडियोज़ यूट्यूब पर अपलोड नहीं कर पाते हैं तो टेलीग्राम के माध्यम से आप लोगों के साथ शेयर कर देते हैं। कुछ लेवल्स मार्किंग करके हम मॉर्निंग में देते हैं, वो भी आपको वहाँ से मिल जाएंगे। सो अगर टेलीग्राम ग्रुप आपने ज्वाइन नहीं किया तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। वापस बढ़ते हैं लोअर टाइम फ्रेम के एनालिसिस के ऊपर। ओके, यहाँ पर देखिए अडानी पोर्ट्स क्या कर रहा है। एक रेंज हम अप साइड की तरफ अगर मार्क कर लेते हैं, एक इंपॉर्टेंट कैंडल अगर हम मार्क करते हैं, ये वाली रेंज, टारगेट बुकिंग में इस कैंडल ने मेरी हेल्प की थी। इसके बाद में जो लोज मेरे डिफाइंड हुए थे, अगर हम इस वाले पॉइंट को मार्क कर लेते हैं, अब हम आ जाते हैं सीधे फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर। फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर जब आप इसको देखेंगे तो देखिए प्राइस ने क्या किया है, एक हाइस के बाद में यहाँ तक प्राइस कल के दिन गया था मूव होकर के, और इसने एक डिप लगाई डाउन साइड की तरफ। अभी जो डाउन साइड की तरफ डिप लगी है इसके अंदर, डाउन साइड के जो मूव हुए थे, यहाँ से प्राइजेस के अंदर वॉल्यूम्स इंक्रीज होनी शुरू। जब भी प्राइस हमारा टर्न लेगा आपको क्या दिखेगा, वॉल्यूम्स ऑन करते हैं फिर से, जब भी प्राइस हमारा टर्न होगा वहाँ पर वॉल्यूम्स थोड़ी थोड़ी स्लो हो जाएंगे। स्लो हो जाने के बाद में अचानक से देखिए इसके अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो जाते हैं। हमारा जो एंट्री का प्राइस था अडानी पोर्ट्स के अंदर seven thirty one point six zero rupees का लेवल था, seven thirty one point six zero. यहाँ पर देखिए प्राइस के मूवमेंट्स किस तरह के हुए हैं। प्राइस ने लो लगा देने के बाद में अपने आप को यहाँ से कंसोलिडेट किया। कंसोलिडेशन के साथ साथ हायर टाइम फ्रेम की प्राइस एनालिसिस को मत भूलिएगा। हायर टाइम फ्रेम पर हमने क्या देखा था कि अडानी पोर्ट्स हमको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग लग रहा है, हम इसके अंदर शॉर्ट नहीं करेंगे, हमें देखना होगा कि इसके अंदर अगर हमें बाई की अपॉर्चुनिटी मिलेंगी, क्योंकि previous three to four days के सेशन के दौरान जब हमने आपसे ये बात बोली कि प्राइस कुछ कुछ स्ट्रॉन्ग है, यहाँ से देखिए प्राइस एक सपोर्ट फॉर्म कर रहा है लोज के पास में। जब हम इसको देख रहे हैं करीब तीन चार दिन से हम इसको लगातार वॉच कर रहे हैं, देखिए यहाँ पर कुछ सपोर्ट्स फॉर्म हो रहे हैं इसके। अगेन जो हमको अपने कंफर्मेशंस चाहिए थे, क्योंकि प्रीवियस टू प्रीवियस डेज के सेशन में भी देखोगे तो प्राइस यहाँ से आपका गिरा, कल के सेशन में भी प्राइस जो अप साइड की तरफ गया है वो भी यहाँ इसी रेंज से गया है, और उसके पहले भी गया था प्राइस इसी रेंज से अप साइड की तरफ गया था। ये वाले पॉइंट्स, मतलब यहाँ से इसके अंदर बाइंग्स जनरेट हो रही थी। मेरे लिए भी आज का जो सिग्निफिकेंट uh, पॉइंट बना था, आज का जो ऑब्जर्वेशन लेवल बना था मेरा, वो ये वाली रेंज थी। ओके, सो प्राइस मेरा उस रेंज पर आया और अब आ जाती है कंफर्मेशंस के बारे। So seven thirty one point six zero यहाँ पर अपनी एंट्रीज की कंफर्मेशंस, स्टॉप लॉसेस के लिए जस्ट हमने डे लो का स्टॉप लॉस रखा। डे लोस के साथ साथ यहाँ पर जो exact seven twenty eight point one five, okay, ये मेरा स्टॉप लॉस का एरिया बना और अप साइड में मेरे ये एंट्रीज के पॉइंट थे। So stop loss day low को हमने बनाया हायर टाइम फ्रेम पर एंड लोअर टाइम फ्रेम के एनालिसिस के अकॉर्डिंग आपको समझ में आया होगा कि यहाँ पर हमने एंट्री क्यों ली। और अब बारी आ जाती है टारगेट्स की। सो टारगेट्स सिंपली हमें नहीं मालूम था कि प्राइस इतना ऊपर चला जाएगा। हाँ, ब्रेकआउट्स हो रहे थे एंड उम्मीद थी कि प्राइस अप साइड की तरफ जाएगा, बट जिस तरह से प्राइस अप साइड की तरफ गया है एक्सपेक्टेड नहीं था इतना चल जाएगा। हमने क्या किया, जितने भी मेरे टारगेट्स थे वो सारे के सारे हमने कोशिश की कि ये वाली जो एक कैंडल थी आपकी नाइन फिफ्टीन की कैंडल सिक्स्थ ऑफ जनवरी की, हमने सिक्स्थ ऑफ जनवरी की कैंडल के हाई पर जितने भी हमारे पास क्वांटिटीज़ थी सारी की सारी निकाल दी, जितनी भी क्वांटिटीज़ थी सब निकाल दी थी। Because price जब आप डेली टाइम फ्रेम पर देखोगे एक दो एंड तीन, तीन दिन के हाईस को प्राइस ब्रेक कर रहा था।
कौन कौन से दिन थे ये? Tenth of January, seventh of January and sixth of January. बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि प्राइस अपने इस वाले हाई को ही ब्रेक करके अपसाइड की तरफ चला जाएगा। एंड अगेन जो इसने आज के दिन रेजिस्टेंस लिया है फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर के हाई के पास में रेजिस्टेंस लिया है। ओके, सो कई सारी कैंडल्स के हाइस आज के दिन अडानी पोर्ट्स ने ब्रेक किए थे। इन सभी को हम डिलीट कर देते हैं। सो टारगेट्स मेरे जितने भी थे सारे के सारे हमने अपने सिक्स्थ ऑफ जनवरी की नाइन फिफ्टीन के हाई के पास में ही बुक कर लिए थे। तो एग्जैक्ट जो अपना मार्किंग थी हमारी seven forty eight point six zero exact, यही मेरा प्रॉफिट बुकिंग का एरिया था। I think आपको समझ में आया होगा। एंड दोनों ही ट्रेड्स को अगर हम एनालाइज करते हैं तो देखिए मार्केट के अंदर आपका रनिंग मार्केट के अंदर जो डिसीजन होता है, आप कब क्या डिसीजन लेते हो इसी के ऊपर आपका प्रॉफिट या फिर आपका loss डिपेंड करता है। जब कभी भी आप हड़बड़ी में रहोगे, जब कभी भी आप अपने रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर जाकर के ट्रेड करने लगोगे, कैपेसिटी से ज़्यादा आप रिस्क लेकर के ट्रेड करोगे, कभी भी आप अपने मन को शांत रख करके ट्रेड नहीं कर पाओगे। जब आप हड़बड़ी में डिसीजन लोगे तो डिसीजन कई बार सही भी हो जाते हैं, लेकिन बहुत बार चांसेस रहता है कि गलत होते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि जब भी आप ट्रेड करो तो अपनी जेब को देख करके ही आपको ट्रेड करना होगा। अगर आपकी जेब में, आपकी पॉकेट में दस रुपये हैं तो दस रुपये का ही ट्रेड एग्जीक्यूट कीजिए। कोई ज़बरदस्ती का बीस रुपये, दो सौ रुपये हैं, दो सौ रुपये का ट्रेड कीजिए, पाँच हज़ार रुपये हैं, पाँच हज़ार रुपये का ट्रेड एग्जीक्यूट कीजिए। मनी मैनेजमेंट को जब तक आप फॉलो करोगे मार्केट तब तक आपको फॉलो करेगी। जहां आपने जिस भी दिन मनी मैनेजमेंट को छोड़ा, मार्केट आपको छोड़ के भाग जाएगी। छोड़ के कैसे भागेगी? स्टॉप लॉसेस हिट होंगे, loss होना शुरू होगा, हमेशा याद रखिए। ओके, सो इस सेशन को यहीं पर हम लोग ख़त्म करते हैं। एंड अब बारी आ जाती है कि कल हमें कौन कौन से स्टॉक्स हैं जो कि देखने होंगे। हम कोशिश करेंगे, देखिए थोड़ा सा मुश्किल होता है बट अपनी तरफ से हम पूरा प्रयास करेंगे कि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए आप लोगों को हम ज़रूर कुछ ना कुछ स्टॉक्स दें जिनको कि वन डे बिफोर आप एनालाइज कर पाओ। प्रयास हमारा पूरा रहेगा। हम किसी तरह का वादा आपसे किसी तरह का ऐसा फिक्स नहीं कर रहे हैं कि हम रोज़ के रोज़ दे पाएंगे, लेकिन जब भी हमको समय मिलेगा हम आपके साथ ज़रूर ऐसे स्टॉक्स शेयर करेंगे। ओके, तो इस सीरीज़ का जो सबसे पहला स्टॉक है वो अल्ट्राटेक सीमेंट का है। अल्ट्राटेक सीमेंट की हम एक रेंज मार्क करते हैं, ये वाली कैंडल। कल के दिन आपको क्या करना है, seven six double nine seven six double nine को मार्क करना है और इसके अंदर कोशिश कीजिएगा अगर आपको शॉर्ट अपॉर्चुनिटी मिलती है तो आप अल्ट्राटेक सीमेंट को शॉर्ट कर सकते हो। कहाँ से शॉर्ट हो सकता है ये? Price seven six double nine point nine five की रेंज से, यहाँ से। एंड उसके बाद में शॉर्ट करने के पीछे का रीज़न क्या है, आपको अगर स्टॉप loss एंट्री कहीं पर भी लगाना तो एक क्वेश्चन करना होगा, अपने खुद से क्वेश्चन करना होगा वाई। बिल्कुल मन में आया कर दिया, ऐसा नहीं। अब यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, एक ही रेड कैंडल मेरी फॉर्म हुई है, एक बेरिश कैंडल फॉर्म हुई है, यानी कि यहाँ पर कहीं ना कहीं सेलर है जो कि प्राइस को डाउन साइड की तरफ ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। जब हम इस ग्रीन वाली कैंडल को देखते हैं, प्राइस ने क्या किया है, अप से इसको रिजेक्शन मिला। इसके बाद में ये जो रेड वाली कैंडल है यहाँ भी प्राइस रिजेक्ट हो रहा है डाउन साइड की तरफ।
मतलब प्राइसेस के जो लोज हैं ये अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं और जो हाइज हैं ये भी अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं और वापस प्राइस उसी जोन पर जाने की कोशिश कर रहा है जहां से प्राइस हमारा लास्ट टाइम गिरा था। प्राइस अगर कल एक गैप अप ओपनिंग दे देने के बाद में, कंफर्मेशंस लेने बहुत ज़रूरी है। अगर हम आपसे ये बोल रहे हैं six seven six double nine पर शॉर्ट कर दीजिएगा, नहीं, प्राइस वहाँ पर आ जाएगा तो तुरंत शॉर्ट नहीं कर देना है। प्राइस वहाँ पर क्या कर रहा है, प्राइस एक्शन वहाँ पर क्या बन रहा है, आपकी कंफर्मेशंस किस तरह की हैं, देख करके काम करना होगा। ओके, अभी हम बताएंगे कि स्टॉप लॉसेस वगैरह कहाँ लगाने हैं। तो सबसे पहली चीज़ कि प्राइस अगर गैप अप कर देने के बाद में अपर रेंज को टच करता है और टच कर देने के बाद में यहाँ से आपको रिजेक्शन देखने को मिलता है या फिर किसी भी तरह का कोई बेरिश मोमेंटम देखने को मिलता है। Bearish in the bearish in the sense कि बेरिश कैंडल्स के कई सारे फॉर्मेशंस आपको इंटरनेट पर या फिर कई सारी बुक्स में मिल जाएंगे। आपको क्या करना होगा, अपने इस रेजिस्टेंस के पास में बेरिश फॉर्मेशन फाइंड करनी होगी और जब उस बेरिश फॉर्मेशन का ब्रेकआउट डाउन साइड की तरफ होगा आप उसके अंदर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दीजिएगा और उस वक्त के जितने भी स्विंग हाइज होंगे कोशिश करिएगा उन स्विंग हाइज के ऊपर आपके स्टॉप लॉसेस जाएंगे और डाउन साइड की तरफ अपने टारगेट्स बुक करना। कोई बड़े टारगेट लेने की ज़रूरत नहीं है, छोटे टारगेट यानी कि वन रेशियो टू तक आप अपने टारगेट्स को डिफाइन कर सकते हो। अल्ट्राटेक से हम लोगों ने क्या देखा कि सेवन सिक्स डबल नाइन यहाँ से अगर आपको कल शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी मिलती है तो अल्ट्राटेक सीमेंट को आप शॉर्ट कर सकते हो। दूसरा स्टॉक है अपना एन टी पी सी का। एन टी पी सी के अंदर देखिए क्या हुआ है, one double three point three zero ये एक रेंज है। प्राइस मेरा अप साइड की तरफ गया है। लोअर टाइम फ्रेम पर प्राइस ने क्या किया है, आज प्राइस ने अपना एक हाई ब्रेक किया और हाई ब्रेक कर देने के बाद में वापस प्राइस डाउन साइड की तरफ ही आकर के क्लोज हो गया। कल या तो प्राइस एक गैप अप ओपनिंग दे दे, गैप अप ओपनिंग दे देने के बाद में प्राइस अगर आपका डाउन साइड की तरफ आकर के यहाँ पर आकर के अगर रिजेक्शन दिखाता है और कुछ बुलिश मोमेंटम आपको देखने को मिलता है, यानी कि अभी हमने कहा ना कि बुलिश स्ट्रक्चर या फिर बेरिश स्ट्रक्चर्स आपकी ज़ुबान पर होने चाहिए कि कौन कौन से बुलिश और बेरिश स्ट्रक्चर्स होते हैं। आपको क्या करना है, जस्ट अपनी इस रेंज के पास में उन बुलिश या फिर बेरिश रेजिस्टेंस को देखना है, बेरिश स्ट्रक्चर्स को देखना है और जैसे ही प्राइस डाउन या अप साइड की तरफ ब्रेकआउट करता है आपको बाइंग और सेलिंग करनी होती है। एन टी पी सी अगर कल एक गैप अप ओपनिंग दे देने के साथ दे देने के बाद में जैसे ही अपने सपोर्ट पर आता है, यहाँ पर एक बुलिश मोमेंटम देखेगा और जैसे ही प्राइस अपने बुलिश मोमेंटम को अप साइड की तरफ ब्रेक करेगा आपको यहाँ से बाइंग जनरेट करनी है। या फिर एन टी पी सी के अंदर कल के दिन आपको शॉर्ट अपॉर्चुनिटी मिलती तो क्या करना होगा कि one double three point three zero से ही आपको शॉर्ट भी करना होगा। उसके लिए क्या करना होगा, बेरिश मोमेंटम को इस वाली रेंज के पास में देखना है। प्राइस जैसे ही अपनी बेरिश मोमेंटम को, जैसे कि मदर कैंडल तो जस्ट लाइक एग्जांपल हम आपको ड्रॉ करके दिखा रहे हैं, इसके साथ ही साथ बेरिश कई सारे मोमेंटम्स होते हैं, लाइक आप यहाँ पर पिन बार देख सकते हो, हाई रिजेक्शन कैंडल देख सकते हो, इंगल्फिंग कैंडल्स देख सकते हो, काफ़ी सारी कैंडल्स होती हैं और साथ ही साथ प्राइस के स्ट्रक्चर्स होते हैं, आप स्ट्रक्चर्स को भी देख सकते हैं। ओके, तो बेरिश अगर स्ट्रक्चर्स आपको नजर आते हैं यहाँ पर, आप यहाँ से शॉर्ट कर सकते हो।
तो सिंपली हमने आपको बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कुछ रेंजेस मार्क करके दे दिए एन टी पी सी में एंड अल्ट्राटेक सीमेंट में, दोनों को देखिएगा और जिस तरह से हमने एनालाइज किया है कल की मार्केट में, याद रखिएगा रेंज यही है। ओके, और जो रेंज हम ड्रॉ करके दे रहे हैं उसी रेंज के पास से देखिएगा और उसी रेंज के पास से ही शॉर्ट या फिर बाई करने की कोशिश कीजिएगा। Okay, so thank you. Video अगर अच्छा लगता है या वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, लाइक कीजिएगा वीडियो को, एंड अब हम लोग मिलते हैं कल के ट्रेडिंग सेशन में। So thank you, good bye and we will meet again.